प्रदेश कॉंग्रिस मुख्याले में हेमराम चौधरी ने कहा कि कॉंग्रिस में कोई विधायक नाराज नहीं है दस जून को राजसभा के चुनाफ के दौरान पता चल जाएगा कि कॉंग्रिस पार्टी एक जुट है और तीनों सीटे जीत जाएंगे चौधरी ने पी-सी-सी में जन सुनबाए के बाद मीडिया से कहा कि कॉंग्रिस पार्टी राजसभा चुनाफ में तीन सीटे जीतेगी और बीटेपी और अन्यदल भी कॉंग्रिस पार्टी का साथ देंगे उन्होंने कहा कि गनेश खोगरा नाराज नहीं है उन्होंने तो सिर्फ अपनी बात मुखे मंत्री अशुक गहलोत के समक्ष रखी है हेमराम चौधरी ने कहा कि राजसभा चुनाफ के दौरान अगर जरुवत पड़ी तो बाड़ा बंदी करेंगे तीनों सीटों पर निर्विरोध चुनाफ हुआ तो बाड़े बंदी की जरुवत नहीं पड़ेगी उन्होंने कहा कि BTP से तालमेल पहले से भी अच्छा था और आज भी अच्छा है हेमराम चौधरी ने जोधपुर में पानी की किलत को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में कहा कि जोधपुर में नहरबंदी हो रही है नहर बंदी होने से पानी की किल्लत जरूर हुई है लेकिन फिर भी पानी का स्टॉक काफी है पुलिस का पहरा इसलिए लगाना पड़ता है ताकि पानी का सही तरीके से वित्रन हो सके इससे पहले जन सुनबाई करते हुए हेमा राम चौधरी ने कहा कि जन सुनबाई में कॉंग्स कारेकरताओं के साथ साथ आमजन भी अपनी समस्याएं लेकर आए है सभी के आवेदनों को हमने लिया है समस्याओं के निस्तारन के प्रयास कर रही है